तो गाइस कैसे हैं आप लोग, मेरा नाम अनिल और आप देख रहे हैं Anil sir ITI YouTube channel. Railway apprentice में पहले था कि आपको railway apprentice कर रहे हैं तो 20% आपको रेलवे जॉब में छूट मिल जाती थी, लेकिन अब धरना होने वाला है, कल होगा, जो कि all India railway men's federation के महामंत्री करेंगे 12 फरवरी को, permanent करने के लिए, ताकि रेलवे में जो भी कैंडिडेट हैं railway apprentice कर रहे हैं तो वो भी एक मेहनत कर रहे हैं ताकि उन्हें भी permanent हो जाए कर दिया जाए और वो भी एक रेलवे के हिस्सा है तो उन्हें permanent जॉब देने की कोशिश किया जाए। तो इसी को सोचते हुए all India railway men's federation के महामंत्री आज दिल्ली गए हुए हैं और मीटिंग भी है 11 फरवरी को 9 बजे से स्टार्ट होगा, 6 बजे तक इसी सिलसिले में होगा। और कल होगा धरना प्रदर्शन की और इनको जो अप्रेंटिस कर रहे हैं उन्हें permanent जॉब दिया जाए। और रेलवे के जो AIRF आपको नहीं समझ में आ रहा हो तो all India railway men's federation है, जो कि एक प्रकार का लेबर यूनियन है और इसके महामंत्री जो हैं शिव गोपाल मिश्रा जी हैं और यही करने वाले हैं। ये 1924 में गठन किया गया था शायद अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा। तो वही है, ये जस्टिस फॉर railway apprentice के लिए है, ठीक है। तो इसी को इन्होंने फेसबुक पर पोस्ट भी किया है कि 11 फरवरी को ऑल इंडिया मेंस फेडरेशन के लिए एक्ट अप्रेंटिस के तहत मीटिंग है और 12 तारीख को इनका होगा, 12 तारीख को ये करेंगे, प्रदर्शन करेंगे, देशव्यापी धरना होगा पूरे देश में। और ठीक है, तो इस वीडियो में हम इनका एक वीडियो भी इन्होंने जारी किया अपना एक फेसबुक के माध्यम से, ट्विटर के माध्यम से, 3 मिनट 3.5 मिनट का है, जिसमें इन्होंने ये खुद जानकारी दिया हुआ है। तो पहले उस वीडियो को सुन लीजिए, फिर आगे हम आपको बताते हैं।
साथियों, 12 फरवरी को ऑल इंडिया रेलवे फेडरेशन ने निर्णय लिया है कि हम सभी मंडल रेल प्रबंधक कार्यालयों पर और कारखानों के मुख्य कारखाना प्रबंधक के कार्यालयों पर दिन में धरना देने का काम करेंगे। इस धरने का उद्देश्य सिर्फ एक ही है कि जो हमारे अप्रेंटिस साथी हैं, इनको पिछले 9-10 वर्षों से रेलवे में समायोजित नहीं किया जा रहा है, तो उनको रेलों में समायोजित करने की व्यवस्था की जाए। ये जो 20% का कोटा और जो आरआरसी से उनके रिक्रूटमेंट की बात है, ये एक तरीके से उनको झूठी आश्वासन देने की बात है। इसमें उनका कोई भला नहीं हो रहा है।
8-8 इम्तहान दे करके वो लोग आते हैं। बाद में RDET उनका इम्तहान लेकर के उनको सर्टिफिकेट देता है ITI के समतुल्य उनकी योग्यता के लिए। और वो बच्चे जो इतने जो है वो टेक्निकली साउंड हैं, अभी तक करीब 70-75 हजार जो है वो अप्रेंटिसेस को भर्ती किया है भारतीय रेल ने, बिना किसी दौड़ धूप के, बिना किसी इम्तहान के। लेकिन अब एक नई विधा चालू की गई है जिसमें कि आपको तमाम दूसरे लोगों के साथ कम्पीट करना पड़ेगा। तो ये सवाल हम लोगों ने बार बार जो है वो रेल मंत्रालय से उठाने का काम किया है और इसको हमने departmental council, national council JCM की स्टैंडिंग कमेटी का भी एजेंडा बनाया है। अभी उस पर पीछे भी बातचीत हुई है। नेशनल काउंसिल JCM के स्टैंडिंग कमेटी में ये मामला फिर डिस्कस होने वाला है और उन्होंने कहा है कि जो स्किल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री है जो अब इस विषय को देख रही है, क्योंकि इस जो है वो एक्ट में, अप्रेंटिस एक्ट में जो परिवर्तन हुआ है, जिसमें कि इस बात की नियोक्ता को जो है छूट मिली हुई है कि वो जिनको ट्रेनिंग देगा उनको अपने उनकी बहाली भी कर सकता है, उनको भर्ती भी कर सकता है। तो इस विषय पर एक विषय राष्ट्रीय स्तर पर चल रहा है, दूसरा रेल के स्तर पर चल रहा है। मैंने कई बार इस विषय पर पिछले चेयरमैन कम CEO, वर्तमान चेयरमैन कम CEO, अपने DG HR और मंत्री से भी बातचीत की है। वो लोग अभी तक इस पर अपना पूरा मन नहीं बना रहे हैं, लेकिन उन कहते हैं कि हम जरूर विचार करेंगे, तो उनका विचार चलता रहेगा। लेकिन आपका विचार सुदृढ़ होना चाहिए। हमारे तमाम इन अप्रेंटिस भाइयों के लिए हम समझते हैं हमारी तमाम शाखाएं, तमाम मंडल अपना जो आंदोलन का फैसला है ऑल इंडिया रेलवे फेडरेशन का, उसमें अपनी भागीदारी को दिखाने का काम करेंगे और भारत सरकार को इस बात के लिए मजबूर करने का भी काम करेंगे कि ये जो बच्चे हैं ये योग्य बच्चे हैं, इनको रेलवे में समायोजित करने के लिए कोई हीला हवाले नहीं होनी चाहिए, इनको सीधे तौर पर भर्ती करने का काम करना चाहिए। यही मेरी आशा है। ये प्रोग्राम सफल होगा और आगे आने वाले समय में इनको रेलवे में समायोजित भी किया जाएगा, मैं ऐसी उम्मीद करता हूँ।
वीडियो को देखने के बाद आपको कुछ समझ में आया होगा, ठीक है। तो इसमें आपको बस ये कहा गया है, इन्होंने कहा है कि रेलवे में जो भी अप्रेंटिस कर रहे हैं उन्हें permanent करने का मौका दिया जाएगा, तो उन्हें और permanent हो जाता है तो बहुत ही अच्छा है। और शिव गोपाल मिश्रा जी बहुत दिनों से इसके बहुत समय से चाह रहे थे कि इसको जो railway apprentice है वो permanent हो जाए, जो कि बहुत ही अच्छा होता है। तो आपको बताइए, आपको क्या permanent होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, नीचे comment करके बताइए। और नीचे लिखिए #JusticeForRailway Apprentice ज़रूर लिखिएगा। #justice for railway apprentice। जो भी अप्रेंटिस के छात्र हैं तो उन्हें permanent जॉब पर रखने के लिए नीचे ज़रूर comment कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और ठीक है, इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जुड़े रहिए Anil sir ITI से, लेटेस्ट अपडेट पाते रहिए।